अब हमारे भाई यहांपे गुसा होके गालिया दे रहे होते हैं मैं सोचता हूँ यार मैंने क्या कर दिया फिर बाद में यह पता चलता है मेरे को तो भाई लोग कैसे हो तो यार वैलकम दी बैक, बैक दी वैलकम और स्वागथ यापका एक बीराण नेउ गलत सीन से भरे पड़े पबजे दो वाल गेम परे वीडियो में और यार इस मैच में एक अंजान अदमी हमारी किल बढ़ाने में मदद कर जाता है जाने अंजाने में कैर वो सारे सीन थोड़ा बाद में होंगे फिलाल यार मिलती रही आया हूँ और दो बंदे दिखे मुझे मजाग तो यार मेरे साथ हो रहा है पबजी मेरे साथ मजाग कर रहा है सिर्फ और सिर्फ दो बंदे आयोते हैं मिल्टी रही में कोई नहीं दिखा अपने बिल्डिंग में कोई नहीं दूर दर्राज पे कोई नहीं मैं गूम के आता हूँ हर जगा पे यहाँ पे बस दो बंदे उत्रे हुते हैं और दोनों के दोनों उतरते ही धिल जाते हैं या रब 20 मिनिट की कैसे बनेगी वीडियो कुछ जुगार लगाना पड़ेगा केर मैं गूम घाम करके कहीं दूर फैक्टरिय वगेरा सब जगा पे एका चकर मार के आता हूँ और मेरे को लगता है यार कोई भी नहीं आया मैं निकलने के लिए तयार हो जाता हूँ लेकिन सीन क्या होता है जहां पे हम पहले उतरे थे वहाँ नीचे वाले कमरे में एक बंदा केम्पिंग करके बैठा है देखो जराब भाई को और जहां तक मेरे को याद आ रहा है मैं ठीक इसी बिल्डिंग के चच्चुत में उतरा था लेकिन तब तो कद्दू कोई नहीं था यहाँ पे अब जब तक मैं गूम भटक के वापिस आता हूँ यार बंदा केम्पिंग करके बैठ चुका है कैर जैसे तैसे करके तीन बंदे एक बोट पेल के चार किल हो जाती है यार मेरे को सही में लगाता है यहाँ पे दबा के बंदे आएंगे प्लेन पास सही जा रहा था लेकिन कोई भी नहीं आया सबका केम्पिंग का मूड होगा तो मैं गाड़ी उठा के सीधा वहाँ पे जाता हूँ जहाँ पे मेरे को लगा था कोई होना नहीं चाहिए पोचंकी में लेकिन इस मैच में बंदे पोचंकी उत्रे होते हैं मतलब लोग वहाँ जाएंगे जहां पे मैं नहीं कूद रहा हूँ ताकि मेरे साथ ज्यादा गलत सीनों और यहां पे आर पोचंकी जैसी जगाओ पे बंदे अलग अलग जगा पे बैठे पड़े होते हैं तो उनी की तलास में मैं पहले आगे वाले को पकड़ने जाता हूँ इसी छूटे घर पे हैं भाई और एक दूसरे को बचाने के चक्कर में ये तीनों के तीनों पकड़े जाते हैं और यार यहां पे जो सबसे पहला बंदा मैंने पकड़ा वो न जाने क्या ही कर रहा था मैं आया मैं पीछे से देख रहा हूँ मैंने सकोप खोला बंदा कुदे जा रहा है दरवाजे के सामने कुदे जा रहा है ये शायद कोई अलग टैप की ठीपीपी होगी खैर ये तीन यहाँ पे पेले लेकिन यार चौथा बंदा यहाँ कहीं था नहीं लेकिन था वो पोचंकी मेही हमारे भाई कहीं आगे की तरफ बैठें तो मैं भग के जाता हूँ उसको पकड़ने के लिए और वो और पीजे भगता है और आज कल मेरे को यार उजी से बहुत डर लगने लगा है उजी गुरोजा एम के ऐसी गने हैं कब नौक करके कब पेटी बन जाए पता तक नहीं चलता और हमारे ये भाई भी उजी पढ़कारे होते हैं खयर जैसे तैसे करके ये चारो बंदे ठिल जाता है आकरी उजी वाला बंदा पकड़ने वाला था बज गा मैं वैसे अब आगे जाएँगे और आगे एक बंदा बंदे ढूंड़ने में हमारी मदद कर बैठेगा लेकिन उससे पहले हम धेड़ पेड़ बात कर लेते हैं हमारे सपॉंसर की तो यार इस एप या फिर वेबसाइट का नाब है वन एक्सपेट जिसके माज़त से अब कई सारे गेम्स जैसे क्रिकेट फुड़ बॉल बास्केट टेबल टैनिस और साइबर क्रिकेट जैसे इस्पोर्ट्स या फिर इस्पोर्ट्स पे बैट बूट लगा सकते हो साथ ही साथ इसमें आपको साथ जार रुपे तक का बोनस मिलेगा आपके पहले डिपॉसित में अगर आप मेरा प्रोमो कोड यूज करते हो जो कि कमेंट सेक प्रिक्स्योन में होगी बिल्कुल टूप में कभी मेरे को लगता है यार मैं पबजी नहीं टीवी सो देख रहा हूं खत्रों के खेलाडी चला इधर अकेला बंदा आया है डिरोप लेने और देखो यार पंदे पे महंगी गाड़ी की सकीन है तो चौड भी जादा है भाई अब हमारे भाई यहां पे गुसा होके गालिया दे रहे होते हैं मैं सोचता हूँ यार मैंने क्या कर दिया फिर बाद में ये बता चलता मेरे को अब है मैंने दे रहा हो अपनी टीम मेट को बोलता है और ये बात सुनके मैं पूरे के पूरे जोस में आ जाता हूँ मैं बोलता हूँ यार ये बंदा ठिलता रहेगा छोड़ दो इसे जाके नो वाले बंदो को पकड़ते हैं अब थोड़ी और बात की भाई से कि यार कहा पे कैम्प करेंगे क्या सीन होगा लेकिन पता चलता है मेरे घ्याल से उन्होंने ब्रिज पे कैम्प लगाया था तो मैं गाड़ी उठाता हूँ और हमारे भाई उस बंदे की पेटी बना देते हैं वैसे एक तरह से बढ़िया है यार तड़प के मरता बहुत दुख होता वैसे असली वज़ा ये है कि मैं नहीं चाता यार बोट आखे पेल जाए हाँ बोट किल चूरी कर देते हैं तो उसको पेलते ही मैं नोव वाले ब्रिज पे चलता हूँ और यहाँ पे आते ही एक गाड़ी दिखाए देती है तो मैं दे पीचा करता हूँ उनका प्रूप घट उनका और कितना डैमेज दूँ यार इतने में तो 14 बंदे ठील जाने चाहिए दोनों बंदों को गोली लग रही है पीला दुआ दबा के आ रहा है लेकिन कोई ठीलने का नाम नहीं ले रहा है सब बचके भग गए यहां से और मेरे को लगा था यार इनको पकड़ लूँगा मस्त पेटी बनाऊंगा केड़ी कूडी जन्वों तक की बचेगी लेकिन ये लोग बिलकुल मूँ के सामने से आदे सेकंड पहले यहीं पे दिखरे थे उसके बाद कट करके गायब टैप हो जाते हैं लेकिन देखो उन दो बंदों को मैंने पकड़ पाया लेकिन कहीं न कहीं वो लोग हमारा फायदा करा देते हैं क्योंकि उनको ढूंटे-ढूंटे मैं पोचंकी पहुंचता हूं और यहां पे पूरी की पूरी टीम बैटी पड़ी है तो यहां पे ज्यादा किल मिलेंगे अपने को अब एक तो मेरे सस्ते नेड़ है उसके उपर से चैन से नेड़ करने दिया नी जा रहा है तो यह बंदे कैसे ठीलेंगे वैसे वो नहीं भी चलाता तो भी कोई बैठे पड़े हैं एक आद तो नौक कर दिये थे और एक आद आगे ही बैठे हैं और जितना मैं सोचू कि यार बॉट उपे अत्याचार बिल्कुल नहीं करूंगा आद से उत्रा जदा मजबूर कर देते हैं और इधर पे दबा दबा के रिवाइव रिवाइव खेला जा रहा है मैं वहाँ दूर से आया भटकते भटकते धैड़ पड़ा के बंदे नौक देता हूं और ये रिवाइव दे देते हैं और वही बंदे उटके मेरी ही पेटी बनाने को आते हैं यहाँ पे जैसे तैसे जिंदा बचे हैं खेर इसी के साथ यहाँ पे आके पांच कि इन मिल जाते हैं और इसके बाद मैं दूबारा से वहाँ ओपन में जाता हूँ जहां पे वो गाड़ी गायब हुई थी अब वो गाड़ी वाले किधर गायब हुए वो तो नहीं पता लेकिन यहाँ पे कोई और गाड़ी वाले भी खड़े हैं मेरे ख्याल स्यार फलेर वागेरा मगाई गई थी और लूट लाटके बंदे इधार उदार भगरे होते हैं और भगते भगते हमको पकड़ने की कुशिस करते हैं अब असल दुनिया का तो मेरे को नहीं पता लेकिन पबजी में इंसानियत खतम होने को आई है देखो जरा अब यहां पर मैंने दो ठाई बंदे नौक करके रखे हैं अब देखो यह जो पास वाले पेड़ में है यार यह तो बचके कहीं नहीं जाने का जलती बोतल में आग भेग चुका हूं लेकिन एक बंदा जो उपर नौक किया था उसको कोई रिवाइव दे देता है और एक ब अब दो बंदे खुशी खुशी घर की तरफ बख जाते हैं यहां पे इनके दो बंदों की पेटी बन गई कोई दुख नहीं वो अंधा बखते वे घर की तरफ जाते हैं सही यार सबको अपनी जान प्यारी होती है समझता हूं मैं तो यहां पे जो भी लूट लाट पड़ी होती है मैं उठाता हूं उसको और आगे देखो यार किस कदर पबजी में इंसानियत खतम होती जा रही है दिन बादिन खतम होती जा रही है तो लूट लाट मैं पूरी क बैटता हूँ और भगा के भगा के ले जाता हूँ घरों की तरफ और देखो क्या सीन होते हैं अब ये बंदा जिसको मैं नौक किया ये वो बंदा है जिसने पहले टीमेट को रिवाइव दिया था लेकिन यार इंसानियत देखो ये बंदा यहां पे नौक पड़ा है तड़पता रहता यहां पे लेकिन उसका टीमेट इसको बचाने के लिए बिल्कुल भी नहीं आता कोई गोली नहीं कोई फुटी स्टेप नहीं और जहां तक मेरे को पता है वो आगे वाले कहीं गर पे बैठाता या कई लेट गया होगा लेकिन रिवाइव देने वो बंदा आया नहीं इंसानिया त्यार खतम होती जा रही है उससे बड़ी आया यार ये रिवाइव इना देता मेरे को किल तो मिलती कम से कम खैर वो गया कद्दू लेने मैं उठाता हूँ गाड़ी और बाकी बंदे डूड़ने निकलता हूँ क्योंकि यार मैं नहीं चाहता एक अकेले केमपर के चलते सारी की सारी किल चूरी हो जाए और आगे एक गाड़ी रुकी है और इधर पे भी मेरी गिल चूरी करने की पूरी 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 कोशिस की जाती है कोई दूर घर पे यार बैट के नजाने क्या क्या चला रहा होता है मैंने ख्याल से डीपी पटका रहा था और यहाँ पे मैं देखता हूँ तो यार मेरे पे AWM पड़ी होती है अब ये गन मैंने कब उठाई इसका मुझे कद्दू भी कोई अंताजा नहीं लेकिन यार चलाना पड़ेगा बिल्कुल चलाना पड़ेगा इसे अब रस्ते में पत्ते बहुत आए लेकिन यार उसका थोपड़ा भी मेरे को बड़ा बर दिकरा था तो यहाँ पे किस्मक चमकती है लग चुका है गलती सैट सोट और यार करना क्या था अंधी गाड़ी लो और ठोक दो पीछे वाले घर में क्योंकि यार चार हुए न तो वो अंधा यार गोली चलाएंगे और मेरे को लॉबी भीचेंगे और यहाँ पे बंदों की गोलिया और नेट से जादा डेमिज तो यार कार से उतर के हो जाता है बहुत बहर हुआ है मेरे साथ क्या करे यार लालज बहुत उती है जल्दी उतरने का मन करता है क्यार अभी वो लोग रिवाइव अगेर आऊ चुके हैं और बराबर नेट नाट फेके जा रहे हैं तो फेकनी की कोशिस मैं भी पूरी पूरी करता हूं और पूरे चोड में भखके यहां पे आता हूं फिर देखता हूं यार ये घर तो आधा जोन में नहीं है रस करने में दिक्कत होगी और इधर बंदे तो नो खोने से रहे गए तो मन तो कर रहा था है यार गाड़ी लू जोन में जाके बैठ जाओं और इनके इंतिजार करूँ लेकिन फिर मैं देखता हूं एक और नेट पड़ा है मेरे पे और यार बंदा भी सामने ही दिख रहा है तो फेक देता हूं उठ और दोनों के दोनों बंदे एक गर के आधे कोने पे बैटे पड़े होते हैं यार यहीं पे बैठे थे फिर भी पहले नेट से ठिलते नहीं यह लोग कैर इसी के साथ यह वाली जगा पूरी खाली हो चुकी है अब गिने चुने पाच बंदे बाकिये मेरे ख्याल से और यार इन लोगों की केंपिंग देखना गाड़ी उठाके मैं जोस में ले जाता हूं सामने वाले तीन घरों पे सरनाटा पूरा होता है यार मेरे को लगा एक डेड़ बंदा बैठा होगा लेकिन जैसी मैं पास जाता हूं ना आप सीन देखो मज़ा ठैपा जाएगा एक बंदा भी नहों कर दिया फुट श्टेप भी ज्यादा नहीं आ रहे हैं तो मेरे को लगता है यार अकेला होगा है और यह देखो भाई को अब दो बंदे तो पकड़ लिये लेकिन दो और बाकिये हैं और वो सामने वाले घर पे होते हैं और एसे चट पे चड़के केंपिंग करने के लिए भी अपनी एक चौर चाहिए होती है बंदा बिल्कुल ओपन में है वहाँ से कोई भी पकड़ सकता है उसे लेकिन भाई को केंपिंग करनी है तो करनी है भाई लेट गए बाहर जाके अब मेरे को आती है गिसरने की फिर मैं बाहर की तरफ देखता हूँ बाहर न जाने कौन से सेक के उपर भाई लेट के बैठे होते हैं और देखो अच्छा हो मैं इधर पे आया अगर मैं उस दूसरे तीन मंजिला घर पे जाता तो वहाँ पे कुछ और तरीके की केंपिंग दिखती बढ़िया यार क्या प नहीं कहीं बैठा होता है या फिर लेटा होता है अब देखो मैं सोचता यार एक अकेला बंदा है इससे हल्वे की तरह पे लूँगा लेकिन सीन उल्टे पड़ जाते हैं मैं ठिल जाता हूं हल्वे की तरह और मैं सोची रा था कि यार इस मैच पे मेरे को एक भी बांना नी देना पड़ा लेकिन फिर ये हो ही जाता है अब देखो मेरे लिए मैं तो पेड पे आ गया था कवर पे आ गया था लेकिन भाई गोलिया चला चुके होते हैं और यार पेड के पीछे आने के बाद देमेज पढ़ता है मेरे को और हमारे भाई सामने ही लेटे है और यहाँ पे किस्मत सही थी कि उस बंदे ने नेट करने की नहीं सोची भाई ने सोचा कि पहले हीलिंग हीलिंग खेलेंगे अब अगर वो एक नेट नूट कर देता ना तो यार चिकन तो सायद हो जाता लेकिन खिलनी मिल पाती कैर जैसे तैसे करके यहाँ पे मैं बच जातो यार लगनी राथा मैं नौक होंगा और नौक होने के बाद लगनी राथा मैं बच पाऊंगा लेकिन चिकन चुकन हो ही जाता है तो बस भाई लोग यार आज स्क्राइब बहुत बहुत शुक्रा वीडियो देखने के लिए जाते जाते मेरे ये सस्ते बहाने और भाई की ये केम्पिंग कुम्पिंग के लिए यार लाइक ठोकना मत भूलना और अगर आप यहाँ पे नए हो तो यार करो सब इसक्राइब औ इल्कुल तगड़ी टीम पे लगाना और यार क्या पता आपकी टीम के साथ साथ आप भी पैसे जी जाओ एक एकस बैट की लिंक कमेंट सेक्श्यों में होगी और हाँ भाई लोग तुम्हारा भाई डेली रात के नौ बजए नो नो लाइफ पे लाइश से ट्रीम वगएरा करता है आओ यार वहां पे भी दबा के गलत सीन होते हैं तो यार उस एप की लिंक डिस्क्रिप्शन में होगी उसको डाउनलोड करके भाई को फॉलो पेलना मत भूलना डिस्क्रिप्शन में होगी और बहुत ही जल्द गिववेब भी होने वाले हैं मोबाईल पून के तो यार फॉलो पक्का करना तो आज के लिए इतना है भाई लोग क्यार कर मिलते हैं बाई बाई झाल